Hey guys, welcome back to my channel. I hope आप सभी एकदम ठीक होंगे। तो आज की इस रेसिपी में मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही इजी और बहुत ही यम्मी रेसिपी जो कि सबको पसंद है बहुत ज़्यादा। गेस करो वो क्या होगी। मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मैगी की रेसिपी जो कि सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। बट आपने प्लेन मैगी और masala Maggie तो हमेशा खाई होगी, बट मैंने थोड़ा सा इसे डिफरेंट बनाया है, यूनिक बनाया, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। बहुत ही इजी रेसिपी है और टेस्टी है। इसे प्लीज़ ट्राई कीजिए अपने घर पे। तो चलते हैं किचन की तरफ और देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक मैगी ले ली है 12 रुपये वाली। तो ये 2 मिनट तो बोलते हैं बन जाती है, बट 2 मिनट में कभी नहीं बनती। <laughs> तो इसको हम बनाते हैं। अब यहाँ पे मैंने टमाटो ले लिया है, ऑनियन ले लिया है और थोड़े गरम मसाला, पनीर। तो यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया, मैंने half table spoon of butter ले लिया है। इसको थोड़ा मेल्ट कर लेंगे। और यहाँ पे जो खड़े मसाले थे वो डाल रही हूँ मैं थोड़े से, इसको भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मैंने ऑनियन जो कट किए थे वो डाल लूँगी मैं 1 बाउल। इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे 5 मिनट के लिए। अब यहाँ पे मैं टमाटो डाल रही हूँ। अब यहाँ पे मैं half teaspoon of salt add करूँगी and half teaspoon of turmeric powder, half teaspoon of coriander powder and half teaspoon of garam masala add करूँगी। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए इसको गलने के लिए छोड़ देंगे, जो हमारे प्याज और टमाटर है, ताकि इसमें जो मसाले वो अच्छे से फ्लेवर आ सके इसका। तो ये देखिए अब गल चुका है ये। एक पैन में मैं पानी ले लिया था मैंने और थोड़ा सा घी डाल लेंगे ताकि जो हमारे नूडल्स है वो आपस में चिपके ना। ये मैंने मैगी भी ऐड कर दी इसमें। अभी हमारी मैगी रेडी हो चुकी है बॉयल होके। अब जो मसाले मैंने फ्राई किए थे इसको हम प्यूरी बना लेंगे इसका। और इसमें मैं कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ हाफ टी स्पून। अब इसको ब्लेंड कर लिया, देखिए ये प्यूरी बन चुकी है। अब एक पैन में बटर लेंगे हाफ टी स्पून एंड जो हमने प्याज कट किए थे इसको मैं थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लूँगी, 2 मिनट के लिए बस। इसको आपको गलाना नहीं है ज़्यादा। और यहाँ पे मैं लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ, गार्लिक पेस्ट। ये देखिए इसको भी थोड़ा सा पका लेंगे हम जो हमारा पेस्ट है। इसमें मैं सॉल्ट ऐड कर रही हूँ, पिंच ऑफ सॉल्ट। अब जो हमने प्यूरी बनाई थी इसको भी ऐड कर लेंगे।
तो ये देखिए, ये भी फ्राई होना स्टार्ट हो चुका है। अब जो हमारी masala Maggie है इसको भी ऐड कर लेंगे। इसे कैसे छोड़ सकते हैं, इसको भी ऐड करेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें जो पनीर कट किए थे वो ऐड कर रही हूँ। इसको भी मसालों के साथ 2 मिनट के लिए पका लेंगे। अब मैं इसमें half bowl of water add करूँगी ताकि जो मसाले हमारे वो सारे आपस में मिल जाए, मिक्स हो जाए और अच्छे से पक जाए। यहाँ पे मेरी बॉयल वाली मैगी ऐड करूँगी। अब इन सबको एक बार मिक्स कर लेंगे हम। ये देखिए हमारी मैगी रेडी हो चुकी है। paneer butter masala Maggie बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही ज़्यादा यम्मी है, लाजवाब है एकदम। अपने घर पे ट्राई कीजिए और मुझे बताइए आपकी मैगी कैसी बनी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है ये और बहुत ही जल्दी बन जाती है, एकदम अलग रेसिपी है।
Recipe आपको पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कमेंट एंड शेयर कीजिए। बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी मिल लगी। जब तक मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye.
Thank you so much for watching this video.